Hello viewers, welcome to your own channel civil darshan. बहुत दिनों से वीडियोस नहीं आई थी, आप लोगों के थर्ड यूनिट तक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने बताए थे। अब बारी है फोर्थ और फिफ्थ जो कि mechanics है। थोड़ा सा टफ पड़ेगा आप सबको mechanics, क्योंकि आप लोग इसको इसके पहले नहीं पढ़े हो, इस सब्जेक्ट से पहले आपने mechanics बिल्कुल भी नहीं देखा हुआ है। अब एक काम करते हैं, mechanics में दो यूनिट है, इन दोनों का हम एकदम शुरू से तो स्टार्ट नहीं कर सकते, पर हाँ इतना मैं बोल सकती हूँ कि मैं एक सीरीज़ अभी ला रही हूँ वीडियोस का, जिसमें टोटल 30 क्वेश्चंस हैं फोर्थ और फिफ्थ यूनिट मिला के। उन 30 क्वेश्चंस को आप अगर पढ़ के जाते हैं बहुत अच्छे से, सिर्फ पढ़ना नहीं समझना भी है, कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे उन 30 क्वेश्चंस का, तो मैं इतनी गारंटी दे सकती हूँ कि हर बच्चा सिर्फ पास नहीं, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे नंबर से वो सिक्योर करेगा। ठीक है, अपने आप को बहुत अच्छे नंबर से पास कर पाएगा वो mechanics में। और सिविल की बात रही तो यूनिट 1, 2, 3 के तो आपके पास सारे लेक्चर्स हैं ही। मैं आपको इस वीडियो के बाद लास्ट में यूनिट 3 के जो IMP questions हैं numerical, जिनको नहीं समझ में आया होगा, उसके लिंक मैं आपको दे दूंगी इस वीडियो के लास्ट में, आप उसमें से जाके देख लीजिए यूनिट 3 का, मैं उसको और रिपीट नहीं करूँगी। बात करते हैं यूनिट 4 एंड 5 की। फोर्थ में मैं करीबन टोटल 20 क्वेश्चंस मैंने डिज़ाइन किए हैं, 20 क्वेश्चंस IMP लगे मुझे। और ये जो क्वेश्चंस मैंने डिज़ाइन किए हैं वो क्वेश्चंस है आपके पुराने जितने साल के क्वेश्चन पेपर्स में से जो क्वेश्चंस मुझे लगा, और अभी बुक में से जो बुक में से क्वेश्चंस आते हैं उन क्वेश्चंस में से जो सिलेक्टेड है, आने की प्रोबेबिलिटी है, चांसेस है, उन क्वेश्चंस को मैंने डिज़ाइन किया है। तो इन 20 क्वेश्चंस को आप ध्यान से देखेंगे, ठीक है, एकदम बेसिक से नहीं बता रही हूँ। क्वेश्चन नंबर 1 आपको दिख रहा होगा ब्लैक बोर्ड पे मैंने ड्रॉ करके रखा है। इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट जो है वो मैं आपको बता दूंगी, और थोड़ा जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपकी 12th का ही है, तो मैं उसको बीच बीच में क्वेश्चन में रिकॉल कराती जाऊंगी। सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है क्वेश्चन सॉल्व करने में ये कि आपको क्वेश्चन को समझना है। क्वेश्चन समझ लोगे तो फिर बना पाओगे। समझने के बाद उसमें फाइंड आउट क्या करना है that you need to know. Find out करने के बाद आप उस प्रोसेस को शुरू कैसे करना है कि हमको जिसको फाइंड आउट करना है हम वहाँ तक कैसे पहुँचे। यही सबसे मेन डाउट है mechanics का हर बच्चों का। चलो स्टार्ट करते हैं। हर क्वेश्चन का अलग अलग ट्रिक है, किसी क्वेश्चन का सेम ट्रिक नहीं है, तो मैं इसी क्वेश्चन के ट्रिक को इसी क्वेश्चन के साथ ख़त्म करूँगी। नेक्स्ट जब क्वेश्चन बताऊँगी तो उसका कुछ अलग ट्रिक होगा, लेकिन कॉन्सेप्ट सबका सेम होगा। क्वेश्चन को कैसे समझना है यहाँ पे देखिए ध्यान से। क्वेश्चन नंबर 1 पे मैंने सारी चीज़ें जो लिखी रहती है कि ये दिया है वो दिया है, गिवन डेटा मैंने नहीं लिखा है। डायरेक्ट क्या फाइंड करना है मैंने लिखा हुआ है। देखो फाइंड क्या करना है, आपको टेंशन फाइंड करना है। टेंशन एक टाइप का फोर्स है, पता होगा सबको, tension force is pulling force, बाहर की तरफ जो खींचता है। कंप्रेशन फोर्स is प्रेसिंग फोर्स, जिसके एरोज अंदर की तरफ होते हैं। अब टेंशन फोर्स आपका AB, BC और CD में निकालना है। स्ट्रिंग मीन्स तार, वायर, रस्सी, कुछ भी हो सकता है स्ट्रिंग का मतलब। इन तीन मेंबर्स में आपको स्ट्रिंग के तीन मेंबर्स में से फोर्स निकालना है। तीनों मेंबर कौन कौन से हैं डायग्राम में दिख रहा होगा, AB, BC और CD। आपको यहाँ पे देखो स्ट्रिंग का दिया भी है name T1, T2 and T3। कुछ एंगल्स आपको दी गई है, दिख रहा होगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये जो पोजीशन है दोनों A और D वो फिक्स्ड है। और यहाँ पे क्या दिया है, दो लोड दिए हैं 2500 न्यूटन के, दोनों में, पॉइंट B में भी और पॉइंट C में भी। अब ये क्वेश्चन मुझे समझ में आ गया, निकालना क्या है ये समझने बोला था। T1 जो ये है इस स्ट्रिंग का, AB का, इस स्ट्रिंग का फोर्स that is T1, इधर का निकालेंगे BC का that is T2, CD का निकालेंगे that is T3। निकालना क्या है ये भी समझ में आ गया। अब शुरू कैसे करें, कुछ नहीं करना है क्वेश्चन में। सबसे पहले कोशिश करिए हर फोर्स को कोऑर्डिनेट एक्सिस में ड्रॉ करने की। ड्रॉ तो सब कर लेते हैं, ड्रॉ करने के बाद एंगल, किस एंगल पे वो फोर्स आ रहा है। कहने का मतलब सपोज मैं पॉइंट ए लेती हूँ, ये बताने के लिए सिर्फ, क्वेश्चन मैंने स्टार्ट नहीं किया सॉल्व करना। यहाँ पे आपको T1 दिख रहा होगा, क्योंकि ये पुलिंग फोर्स है, टेंशन है, तो मैं T1 को बाहर की तरफ एरो शो करूँगी। ये T1 है, कुछ ऐसा ही दिख रहा है यहाँ से 30 डिग्री। अब ये T1 ऐसा है, मतलब मैं यहाँ पे एक डैश डैश लाइन बना देती हूँ जिससे मुझे पता चल जाएगा कि ये कोऑर्डिनेट एक्सिस में T1 ऐसे लाई कर रहा है, कुछ इसी तरीके से होगा, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, हर फोर्स को कोऑर्डिनेट एक्सिस में मैं शो कर सकूँ। कोशिश क्या करूँ, हर जितने फोर्स है उसका मैं एक ही सिंगल कोऑर्डिनेट एक्सिस बना सकूँ। पर यहाँ पे इस क्वेश्चन में देखो, अगर ए पॉइंट लेती हूँ तो सिर्फ एक फोर्स आ रहा है, बी पॉइंट ले रही हूँ तो वहाँ पे T1 आ रहा है, T2 आ रहा है, ठीक है। बी वाले जॉइंट पे दो ही फोर्स है, सी वाले जॉइंट पे आपके फिर से दो फोर्स है और डी वाले जॉइंट पे सिर्फ एक ही फोर्स ड्रॉ कर सकते हैं। अब क्या किया जाए, तो ठीक है, हम जब नहीं कर सकते तीनों को साथ में, एक काम करते हैं, दो को लेके करते हैं, मतलब जॉइंट बी को जिसमें दोनों फोर्स दिख रहे होंगे, जॉइंट सी को जिसमें दोनों फोर्स दिख रहे होंगे, ठीक है, जिसमें T2 B वाले पॉइंट के लिए भी कॉमन है और T2 C वाले पॉइंट के लिए भी कॉमन है। सबसे पहले इसका कोऑर्डिनेट एक्सिस ड्रॉ करते हैं। चलिए, कोऑर्डिनेट एक्सिस ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले जब भी क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे आपको लिखेंगे गिवन डेटा। क्वेश्चन लिखने का टेक्निक, जब भी आप क्वेश्चन लिखेंगे, सॉल्व करेंगे, सबसे पहले आपका गिवन डेटा होना चाहिए। That is क्या देना चाहिए, क्या दिया हो गया आपका, दिया क्या क्या हुआ है, string A B C D of Two load 2500 newton at B and C. एक लाइन लिख दो, एग्जामिनर को समझ आ जाएगा कि you have understood the question very well. Now what you need to find out, वो आप लिख लीजिए। फाइंड आउट करना है आपको सिंपल शॉर्ट में T1, T2 and T3। ठीक, क्वेश्चन शॉर्ट में लिख लिया, समझ लिया, एग्जामिनर को भी समझ में आ गया कि आपको आ गया ये क्वेश्चन समझ में। 1 मार्क्स और इधर 2 मार्क्स, यहीं पे आप स्कोर करते हैं। आपका टोटल 7 मार्क्स का क्वेश्चन है, आगे की कहानी जो है वो बाकी मार्क्स 5 मार्क्स पे है। चलिए कैसे सॉल्व करेंगे? According to the question, this is the proper format of solving any question. मैंने क्या बोला, ए पॉइंट अगर लेंगे तो सिर्फ T1 आएगा हमारे उसमें कोऑर्डिनेट एक्सिस में, D लेंगे तो सिर्फ T3 आएगा। Now taking the joint B, suppose taking joint B, B को मैं अगर यहाँ ड्रॉ करूँ, देखो ये मेरा एक कोऑर्डिनेट है। अब B वाले जॉइंट पे मेरा यहाँ पे दिख रहा होगा T2 कुछ इस तरीके से बना है, जो कि ना तो सेंटर पे है, सेंटर से थोड़ा नीचे है, और यहाँ का मुझे दिया है 120 degree. This is your T2। बाहर की तरफ है क्यों? क्योंकि ये टेंशन है, 120 दिया है मैंने। अब इतना मुझे ड्रॉ करके रखा हुआ था और यहाँ से एक और देखो दिख रहा होगा T1। ठीक, अब आप बोलोगे मैडम T1 तो यहाँ से कनेक्टेड है, तो यहाँ से क्यों ये बाहर की तरफ? हम जब भी जिस भी कोऑर्डिनेट पॉइंट पे लेते हैं, जिस भी पॉइंट पे, सपोज बी पॉइंट पे कोऑर्डिनेट लिया, हमेशा टेंशन जो भी इस पॉइंट से निकलेगा वो हमेशा आउटवर्ड डायरेक्शन पे होगा, क्योंकि ये टेंशन है इसलिए हमेशा आउटवर्ड डायरेक्शन में ही होगा। कहीं से भी कोई भी पॉइंट लें। अब वही सेम चीज़ अगर मैं ए पॉइंट पे लेती तो मैंने टेंशन कैसे दिखाया था, डायरेक्शन इस तरफ, एरो इस तरफ दिखाया था। ठीक है, अब बी पे है तो एरो मैं अपवर्ड की तरफ दिखा रही हूँ। Now let us just find out this angle, क्योंकि मुझे तो हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल के साथ एंगल फाइंड आउट करना रहता है, तो I can mark it as 90 minus 120 that is 30 degree. तो मैं क्या बोल सकती हूँ, T2 का जो एंगल है वो हॉरिजॉन्टल से 30 डिग्री पे है। Now what about T1? Look at the diagram very carefully. आपके पास ऐसा डायग्राम में अरेंजमेंट बना होगा हमेशा जिससे आपका एंगल बहुत इजीली फाइंड आउट हो। कैसे? See here T1 is given 30 with the vertical. Now look at here, आपका यहाँ पे एक प्रॉपर Z बन रहा होगा। This is an inclined line, ये दोनों एक पैरेलल लाइन है because this is horizontal, this is also horizontal. ये न्यूट्रल है, ये न्यूट्रल है, ये हॉरिजॉन्टल, सॉरी ये वर्टिकल है, वर्टिकल है। इन दोनों न्यूट्रल के बीच में एक इंक्लाइंड लाइन जा रही है, तो एक Z बन रहा है। That means this angle will also marked as 30 degree.
ठीक है, कैसे हुआ ये आपकी 12th की ज्योमेट्री में आपने पढ़ा हुआ है, 12th के इवन 10th की ज्योमेट्री में भी आपने पढ़ा हुआ है। तो I can mark here T1 as 30 degree, right? Now we have easily marked these two angles or show T1 and T2 in this coordinate axis. आपका काम खत्म, आपका आधा क्वेश्चन सॉल्व है। Now similarly मैं दूसरा वाला भी ड्रॉ कर रही हूँ जॉइंट। जॉइंट B लिया था यहाँ पे, now taking joint C, joint C जब लेंगे, लुक एट here, ये आपको कोऑर्डिनेट मैंने बना दिया। अब देखो T2 कुछ इस साइड जा रहा है, जिधर कोऑर्डिनेट लेंगे, जिस पॉइंट पे लेंगे उससे आउटवर्ड डायरेक्शन में हमको शो करना है। ठीक है, T2 यहाँ पे हुआ, T2 vertical के साथ कुछ 60 डिग्री बना रहा है। यहाँ पे आपका T3 जो है ये यहाँ से कुछ ऐसा बन रहा है। अब T3 का मुझे यहाँ कोई एंगल नहीं दिया है, but in your diagram it is clearly mentioned that a clear geometry is shown. कैसे? At point D there is a angle that is 60 degree. Look at very carefully here, एक वापस से Z बन रहा है, मतलब ये वाला एंगल भी आपका 60 डिग्री होगा, बन रहा है एक Z, that means this is 60 degree. तो मैं यहाँ मार्क कर लेती हूँ 60 डिग्री। ईजी, आपका हर एक अरेंजमेंट कंप्लीट है। अब आपको क्या करना है, अब ये मत कोई बोलना कि मैडम यहाँ पे T2 30 बना रहा है जॉइंट B में, फिर यहाँ से T2 इसमें 60 बना रहा है। देख लो यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टल लाइन अगर होती तो ये 30 डिग्री है, पर यहाँ से वर्टिकल के साथ ये 60 बना रहा है। ये जॉइंट अलग है, ये जॉइंट अलग है। ठीक है, ये एक स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग में तार, वायर, रस्सी, कुछ भी। रस्सी पे यहाँ पे 2500 का लोड आपने डाला है, यहाँ पे 2500 का लोड आपने डाला हुआ है, तो इस पॉइंट पे, पर्टिकुलर पॉइंट पे हो सकता है एंगल डिफ्लेक्शन अलग हो, इस पॉइंट पे एंगल का डिफ्लेक्शन अलग हो। जिस पॉइंट पे जैसा दिया रहेगा उसके अकॉर्डिंग आपको ड्रॉ करना है। लुक एट वेरी केयरफुली, हमने यहाँ पे एक मिस्टेक की है। मिस्टेक क्या है? मिस्टेक कुछ नहीं, हमने छोड़ दिया है। इस पॉइंट पे एक 2500 न्यूटन था, राइट? हमने इस 2500 न्यूटन को यहाँ पे ड्रॉ नहीं किया है। कब पता पड़ता है? जब हम सॉल्व करते हैं। अभी हम डायग्राम बना रहे हैं इसलिए हम लोग बहुत ईजिली निकल गए। Now this is the coordinate axis. अब आपका क्वेश्चन इस स्ट्रिंग वाले डायग्राम में कंप्लीट है। कैसे? अब आप इस वाले डायग्राम के लिए भी सेम इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम लगाएंगे, that is summation F x equals to 0, summation F y equals to 0। Same both equations are applicable for this joint also. What are that? Summation Fx equals to 0 and summation Fy equals to 0. Now let us just resolve this. This is T1 cos 30 degree and this is T1 sin 30 degree. कैसे, किसी को अगर रिजोल्यूशन नहीं आता है तो रिजोल्यूशन मैं बता देती हूँ कैसे करते हैं। आपका जो भी फोर्स जिस भी लाइन से, अगर हॉरिजॉन्टल के साथ या वर्टिकल के साथ अगर सेम एंगल बनाता है, सेम एंगल मतलब अगर हॉरिजॉन्टल के साथ वो एंगल बना रहा है, मतलब हॉरिजॉन्टल पे आप क्या लिखोगे, उस फोर्स को लिखोगे और जो भी एंगल दिया रहेगा उसको कॉस से मेंशन करोगे। जस्ट उसके परपेंडिकुलर पे जहाँ पे वो फोर्स लाई कर रहा है उसके परपेंडिकुलर पे आप क्या करोगे, T2 sin 30 degree. ठीक, ये आप शो करोगे। कैसे करने का मतलब, आपका जो भी एंगल दिया रहेगा जिससे वो एंगल बना रहा है वर्टिकल के साथ या हॉरिजॉन्टल के साथ, उस लाइन पे, उस कोऑर्डिनेट पे, वहाँ पे आपका cos 30 हम लेते हैं और उसी के जो फोर्स है जहाँ से एंगल बन रहा था उसी सेम कोऑर्डिनेट पे इससे परपेंडिकुलर, मतलब ये वाली लाइन से परपेंडिकुलर इस फोर्स को लेते हुए हम ऑपोजिट में साइन थीटा लेते हैं या साइन जो भी एंगल दिया रहता है वो। ठीक है, अब इसको हम लोग मार्क करेंगे यहाँ पे। चलो summation F x equals to 0 का हम लिख लेते हैं, क्या है, that is T2 cos 30 degree, this is equals to T1 sin 30 degree. Okay, now what is next? Next is your Fy, that is T1 cos 30 degree equals to T2 sin 30. Don't get confused, क्योंकि ये ब्लैक बोर्ड में मैं साथ में लिख रही हूँ तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा ऊपर की वैल्यूज और नीचे की वैल्यूज में। ठीक है, these are equation 1 and 2। अब यहाँ पे भी सिमिलरली हम सेम इक्वेशन अप्लाई कर लेते हैं, summation F x equals to 0, summation F y equals to 0। Now summation F x F y में वापस से देखो ये वर्टिकल के साथ बना रहा है 60, तो मैं लिख देती हूँ T3 cos 60 degree with perpendicular to it T3 sin 60 degree and this is T2 sin 60 degree and this is, यहीं पे होगा, इसी लाइन पे होगा, यहाँ कॉमा करके लिख देती हूँ T2 cos 60 degree. ठीक, अब लिख देते हैं यहाँ पे T3 sin 60 degree equals to T2 sin 60 degree, equation 3।
इक्वेशन 4 क्या होगा आपका? इक्वेशन 2 जैसा दिख रहा है, इक्वेशन 3 है ये। अच्छा, मैंने यहाँ पे रोमन नंबर नहीं नॉर्मल नंबर लिखा है। This is 3। Okay, now this is your equation 4, summation Fi is T3 cos 60 degree plus T2 cos 60 degree equals to 2500. This is equation fourth. Now these are four equations और इन्हीं फोर equations में से आपको तीन अननोन निकालने हैं, ठीक। T1, T2, T3। Very easy, दो इक्वेशन दो अननोन इजीली निकालते थे हम लोग। अब यहाँ पे चार इक्वेशन है और तीन अननोन है, that means हमको एक इक्वेशन की रिक्वायरमेंट ही नहीं पड़ेगी। चलिए सॉल्व करते हैं। आप लोग जिन लोगों को नोट करना है नोट कर लीजिए। उसके बाद मैं क्या करूँगी, ऊपर का पोर्शन जो गिवन डेटा है उसको रब करूँगी और इस इक्वेशन में से सब्स्टिट्यूट करके T1 और T2 की वैल्यू फाइंड आउट करूँगी, जिसका कोई एक वैल्यू हम इक्वेशन 3 और 4 में रखेंगे, ठीक है। चलिए अब मैं गिवन डेटा यहाँ से रब कर दे रही हूँ ना। अब इक्वेशन 1 से अगर मैं लूँ तो I can mention from equation 1 T1 equals to T2 cos 30 degree upon sin 30 degree, ठीक है। अब इस T1 की वैल्यू को मैं यहाँ पुट करती हूँ, T1 cos 30 degree upon, अच्छा T1 cos 30, तो T1 की वैल्यू को मैं पुट करती हूँ, putting this value in equation 2। मैं क्यों पूरा स्टेप सॉल्व कर रही हूँ, ताकि आप ये मत बोलो कि मैम स्टेप सॉल्व किए थे तो नहीं आ पाया, कुछ गड़बड़ हो गई। That I don't wanted to listen. अगर आपका प्रोसीजर आप 80% सही कर रहे हैं तो सिर्फ कैलकुलेशन मिस्टेक के लिए आपका आंसर सफ़र नहीं होना चाहिए। That's the only reason मैं एक एक स्टेप आपको बता रही हूँ। T2 sin 20 degree, sorry 30 degree minus 2500। Now अब क्या कर सकते हैं हम लोग, cos 30 sin 30 and cos 30, इन सबको हम सॉल्व, मैं इसको रब कर दे रही हूँ because equation 1 2 आप ऑलरेडी लिख चुके हैं।
अगर मैं इसको सॉल्व करूं, where is my calculator? I'm not having my calculator, but still I'm having an app. I'm directly putting this value over here and find out, okay? And I'm finding it. This is cos 30 upon sin 30 into cos 30. This value is coming T2 into 3 by 2, okay, or 1.5. Now here this is T2 sin 30 degree. Okay, let us just subtract this value or subtract that value. अभी जितना आ रहा उतना लिखते हैं पहले। Sin 30 minus 2500. Put this 25 here. T2 sin 30 degree minus T2 3 by 2. Now what will be the value of T2 here? आप यहाँ से T2 easily निकाल सकते हैं। This is sin, okay, this is your only answer. This value over comes here 1, that's why your T2 is nothing but 2500 Newton. This is your one value. Now what you need to do, T2 की वैल्यू को T1 पे रखेंगे। Putting this value of T2 in this equation, क्या निकलेगा मेरा T1? कैसे निकलेगा? ये जो T2 है, I am putting this value here, that is 2500 into cos 30 upon sin 30. T1 equals to, अब देखते हैं क्या आ रहा है, Okay, T1 is coming something 4330 Newton. It's coming in point 4330.12, but I considered in round off, that is T1 equals to 4330 Newton. That means you are having both two values. Now put these two values in any of the equation. मैं ये बोलूँगी कि T1 यहाँ पे नहीं है, तो आप T2 की कोई भी वैल्यू किसी भी इक्वेशन 3 में या 4 पे रखो, आपकी T3 बहुत ईजिली निकलेगी। चलो अब सॉल्व करते हैं इसको। क्या करेंगे, ईजिली हम इस इक्वेशन में, क्योंकि यहाँ पे T1 का कुछ था ही नहीं ना फोर्स, तो T2 और T3 है। अब मैं यहाँ पे T2 की वैल्यू रखती हूँ, T3 easily निकलेगा। मैं काम करती हूँ, इक्वेशन 4 को हटा ही देती हूँ। इक्वेशन 3 में मुझे दिख रहा है ऊपर में, मैं इक्वेशन 3 पे ही मैं सब्सटीट्यूट करती हूँ। ठीक है, इस इक्वेशन पे अगर मैं T2 की वैल्यू सब्सटीट्यूट करूँ, T3 क्या आएगा मेरा, T2 मेरा है 2500 इंटू sin 60 लिखा हुआ है, यहाँ मल्टीप्लाई में था तो ये डिवाइड में हो गया sin 60। Easily आप देख सकते हैं sin 60 sin 60 cancel out, that means T3 equals to 2500 Newton. That means your T2 and T3 is of same value. आपको ऐसा कुछ जस्टिफाई नहीं करना है कि सेम वैल्यू है नहीं है, हो सकता है सेम आए, हो सकता है डिफरेंट है। That means आपने तीनों वैल्यू को फाइंड आउट कर दिया है। और जब भी फाइंड आउट करेंगे आप ऐसा, क्योंकि मैंने शॉर्टकट किया है, मैंने वापस से इक्वेशन नहीं लिखा और सारी चीज़ें नहीं की है, ब्लैक बोर्ड में कर रही हूँ, आप कॉपी में करेंगे तो क्या करेंगे, स्टेप को पूरा फॉलो करेंगे, उसके बाद वापस इक्वेशन लेंगे, इक्वेशन ये में PA put किया, पूरी स्टेप्स को अच्छे से लिखेंगे। Then final answer में क्या लिखेंगे, अब value of string tension A B B C C D, that is T1 T2 T3 is this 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 respectively, either T1 equals to this, T2 equals to this और T3 equals to this Newton. Newton लगाना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। देखो मैंने हर जगह पे न्यूटन लगाया हुआ है। न्यूटन लगा के बॉक्स में कवर करना is important, that also carries 1 marks. ठीक है, 5 मार्क्स में 1 मार्क्स ये है, that means 4 marks आपके पूरे स्टेप सॉल्व करने के हैं। पर वो 4 मार्क्स आपको तभी मिलेंगे जब आप गिवन डेटा सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मेंशन करेंगे। तो अब ऐसा नहीं है कि आप अंदर का नहीं सॉल्व कर रहे हो, सिर्फ गिवन डेटा फाइंड आउट लिख रहे हो तो आपको 2-2 मार्क्स मिल रहे हैं, that's not important. वो एग्जामिनर पर डिपेंड करता है कि आपको देंगे कि नहीं मार्क्स, बट आप लिख रहे हैं तो उनके पास कोई चांस ही नहीं है कि मार्क्स को कट करें। That's the only reason मैं आपको बोल रही हूँ स्टेप्स को अच्छे से फॉलो करेंगे। So that is your only first question. अच्छे से क्वेश्चन के कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए। और स्ट्रिंग का जितने भी क्वेश्चन है उसमें सिर्फ एक लॉजिक बैठता है, that is the finding of angles with the neutral, normal, X and Y axis. आपने एक्सिस में इजीली अपने फोर्सेस को बैठा लिया, दो इक्वेशन है, summation F x equals to 0, summation F y equals to 0। इन दो इक्वेशन से ही आपके हर स्ट्रिंग का क्वेश्चन सॉल्व होगा। क्वेश्चन में कुछ भी नहीं देखना है, कुछ भी नहीं। कहाँ फोर्सेस हैं, आपका यूनिट का नाम है जनरल सिस्टम ऑफ फोर्सेस, तो फोर्स को लेके ही आपको सॉल्व करना है, आपको फोर्स पे ध्यान देना है, कहाँ पे क्या लगा है क्या नहीं लगा है, कुछ नहीं। फोर्स पे जो फोर्स निकालना है और कौन कौन सा फोर्स दिया है। आप यहाँ पे बोल सकते हैं मैडम यहाँ पे तो फिक्स सपोर्ट है तो मैं यहाँ पे एक लगाती हूँ, यहाँ से एक हिंज लगाती हूँ, दो सपोर्ट हो गया, एक मोमेंट लगाती हूँ। क्या करेंगे इसका? कोई काम है इसका? कोई काम नहीं है। आप इसको भी लगाएंगे, यहाँ पे भी कोई रिएक्शन लगाएंगे, यहाँ पे एक मोमेंट क्रिएट करेंगे, इनका कोई मतलब नहीं है। मुझे इन फोर्सेस को लेना ही नहीं, कंसिडर ही नहीं करना है। मुझे फाइंड क्या करना है, ये, ये और ये। इसीलिए मैंने यहाँ पे कोई भी FBD नहीं बनाई है। टेंशन वाले डायग्राम पे, टेंशन वाले क्वेश्चन पे कोई फ्री बॉडी डायग्राम नहीं बनता है, अनलेस एंड अनटिल आपका कोई भी सपोर्ट अगर नहीं लगा है, जैसे यहाँ पे रोलर सपोर्ट ना लगा है तो वहाँ पे नहीं बनेगा, ठीक है। अगर कोई सपोर्ट लगा है एक्स्ट्रा जो दिख रहा है कि इस रिएक्शन से आपके स्ट्रिंग में कोई फ़र्क पड़ेगा, तब तक आप वहाँ पे कोई FBD नहीं बनाएंगे। सिंपल स्ट्रिंग के क्वेश्चंस में आपका ऐसा ही डायग्राम बनता है। This is your latest question which is coming in the previous year exam. Okay, मैं बता दूंगी कि आपका हर कौन सा क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, कौन सी प्रोबेबिलिटी है अगले बार की आने की, ठीक है। जो ये आया हुआ क्वेश्चन है और आया हुआ क्वेश्चन कितने बार आता है that you very well know, हमेशा रिपीटेड रहता है, ठीक है। इस क्वेश्चन को अच्छे से करेंगे। इसके बाद tension string का एक भी क्वेश्चन मैं नहीं इंक्लूड की हूँ। सिलेक्टेड क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगी मैं, इसीलिए मेरे 20 क्वेश्चन है। अदरवाइज आप बोलेंगे तो यहाँ पे मैंने 50 क्वेश्चन आराम से निकाले हुए बुक से, बट इंपॉर्टेंट is only 30। आप 30 को अच्छे से समझ लीजिए, आपका पूरा क्वेश्चन बन जाएगा। That is all about your unit 4th, question number 1 important. Now let us move to question number 2।